Haryana के मेवात क्षेत्र में 31 जुलाई 2023 को हिंसा भड़क उठी। हिंसा के पीछे क्या कारण है और क्यों ये इतनी व्यापक स्तर पर एकदम से हिंसा हुई, इसके पीछे के कारण हम जानने की कोशिश करेंगे आज। तो न्यूज़ ये है कि 31 जुलाई 2023 को Haryana में इस हिंसा के कारण एक पुलिस वाले की मृत्यु भी हो चुकी है, कई पुलिस वाले घायल हैं, बहुत गहरी चोटें आई है। Senior police officers have been injured like SP, DSP level officers, एक डीएसपी को गोली भी लग चुकी है। तो ये प्रशासन के लिए भी एक बहुत बड़ी चुनौती बन गया है। ये हिंसा हुई है Haryana के nuh जिले में, जिसको पहले मेवात कहा जाता था, लेकिन अब इसका नाम कर दिया गया है nuh जिला। तो nuh जिले में हुई इस हिंसा को लेकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का एक स्टेटमेंट भी आया है। उन्होंने कहा है कि आज की घटना दुर्भाग्यपूर्ण है, मैं सभी लोगों से शांति बनाए रखने की अपील करता हूं एंड जो भी दोषी है उसको किसी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। तो मैं भी आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप देख रहे हैं इस वीडियो को and you are somewhere near the violence, please stay away from violence. अगर खास करके आप एक एस्पिरेंट हैं सरकारी एग्जाम्स के लिए, प्लीज़ कृपा करके कभी किसी हिंसा में हिस्सा मत लीजिए। It can be detrimental for your future career as well. आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं कि pathfinder चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर हमने बहुत सारे स्टैटिक जीएस के सब्जेक्ट्स को कवर कर रखा है, प्लस current affairs के भी बहुत ही अच्छे वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो उड़ान बैच आपके लिए स्टार्ट हो रहा है एक अगस्त से। एट थाउजेंड रुपीज़ इस कोर्स का प्राइस है और यहाँ पर आपको 900 आवर्स की लाइव टीचिंग जो कि इन फैकल्टीज़ के द्वारा करवाई जाएगी, जो आपको pathfinder चैनल पर भी पढ़ाते हैं, प्लस मेंस एंड प्रीलिम्स की test series, free mentorship for mains and interview and toppers के सेशंस भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। ये कोर्स ज्वाइन कैसे करना है, नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और आप इस कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। PSIR, geography, history and anthropology optional की क्लासेस भी स्टार्ट हो रही हैं, इनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इनसे भी जुड़ सकते हैं। लिंक सभी के नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में आपको मिल जाएंगे। दोस्तों जीएस प्लस ऑप्शनल का जो कंबाइंड बैच है that is available for fifteen thousand rupees. अब आपको वेबसाइट पर कोई भी प्राइस नजर आ रही हो, अगर आप महिपाल कोड वहां पर डाल दोगे तो वो प्राइस ऑटोमेटिकली इस पर आ जाएगी, यानी कि डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो इकतीस जुलाई रात बारह बजे से पहले पहले अगर आप ये कोर्स परचेस कर लेते हैं तो आपको बिना प्राइस हाइक के यहाँ पर फायदा मिल जाएगा। आइए अब एक बार Haryana का मैप देखते हैं। तो अगर आप Haryana के डिस्ट्रिक्ट्स को देखेंगे तो यहाँ पर जो एक्सट्रीम साउथ में रीजन आपको नजर आ रहा है लाइट ब्लू कलर में, यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट हमें दिखेगा nuh. ये ही nuh डिस्ट्रिक्ट पहले मेवात नाम से जाना जाता था। तो पहले इसको मेवात कहते थे, इस पूरे क्षेत्र को मेवात कहते हैं, लेकिन पंद्रह बीस साल पहले आई थिंक 2004 या 5 में जब डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था इसे गुड़गांव से अलग करके, उस समय इसका नाम रखा गया nuh, because district headquarter जो सिटी है उस सिटी का नाम अब है Nuh. So Nuh is the district headquarter, जिले का नाम भी nuh है, लेकिन आम बोलचाल में लोग अभी भी इसे मेवात कहते हैं क्योंकि ये पुराना नाम है इस क्षेत्र का, मतलब लगभग 500-700 सालों से इस क्षेत्र को मेवात कहा जाता है। And that is why this area is famously called as Mewat, just south of Delhi. Delhi से लगभग सत्तर अस्सी किलोमीटर दक्षिण का इलाका है और इसका कई बार हिस्टोरिकल रेफरेंस हमें कई सारे टेक्स्ट में मिल जाता है। तो वैसे आप देखेंगे कि तो ये राजधानी से काफी नजदीक का एरिया है, लेकिन ये काफी पिछड़ा इलाका है। लिटरेसी रेट इतनी अच्छी नहीं है, जितने भी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडाइसेस होते हैं उसके अंदर भी ये थोड़ा पीछे ही रहता है। So Nuh is like a backward area even in the state of Haryana. वरना अगर आप Haryana के इंडाइसेस देखोगे तो काफी अच्छे हैं, एजुकेशन, लिटरेसी, हर मामले में Haryana बहुत अच्छा करता है सोशल पैरामीटर्स पर, पर लेकिन nuh एरिया जो है इसमें थोड़ा सा पिछड़ा हुआ है। अब nuh डिस्ट्रिक्ट में eighty percent population is Muslim, और यहाँ पर हिंदू मुस्लिम क्लैशेस पहले भी कई बार हुए हैं। अभी रिसेंट की अगर मैं बात करूं तो रिसेंटली पिछले छह महीनों से इस जिले के अंदर काफी तनावपूर्ण स्थिति रही है, mainly because of the actions of a person called Monu Manesar. तो ये monu manesar नाम के जो व्यक्ति हैं, इन पर आरोप है कि इन्होंने फरवरी के महीने में दो मुस्लिम युवकों को जिंदा जला दिया, यह आरोप लगाकर कि ये गो तस्करी करते थे। दोनों राजस्थान के नवयुवक थे। राजस्थान का जो मेवात से लगता हुआ क्षेत्र है, यानी कि राइट अक्रॉस द बॉर्डर, यहाँ पर उनका गांव था और इनको जलाया गया था Haryana के अंदर, तो यह आरोप लगा था। This case is still under investigation, लेकिन monu manesar को इसमें पुलिस ने अरेस्ट भी किया था। अब उसके बाद अभी monu manesar as of right now is on bail outside. तो monu manesar ने दो तीन दिन पहले ये घोषणा करी कि मैं आने वाला हूं मेवात क्षेत्र में। अब मेवात में इस व्यक्ति को यहाँ पर पसंद नहीं किया जाता है फॉर ऑब्वियस रीजंस, तो मेवात में लोगों ने कहा कि ये कैसे यहाँ पर आ सकते हैं। तो monu manesar ने एक दिन पहले वीडियो सोशल मीडिया पर डाला और ये कहा कि मैं शामिल होने जा रहा हूँ Brij Mandal Jalabhishek Yatra में, जो कि nuh क्षेत्र से होकर गुजरती है। This is part of the चौरासी कोस यात्रा। तो देखिए, ब्रिज क्षेत्र में एक चौरासी कोस यानी कि लगभग ढाई सौ किलोमीटर की पैदल यात्रा होती है। कई भक्त इस यात्रा को करते हैं, हिंदू धर्म में इसकी काफी इंपॉर्टेंस है। और ये यात्रा का मार्ग थोड़ा सा nuh डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरता है। वैसे मेनली इसका सारा जो एरिया है वो उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में है, लेकिन कुछ इलाके जो Haryana का बॉर्डरिंग एरिया है, nuh डिस्ट्रिक्ट लगता है यहाँ पर, तो उसके अंदर भी इसके कुछ एरियाज आते हैं, कुछ गाँव यहाँ पर चौरासी कोस परिक्रमा पर आते हैं। Now this is a very holy pilgrimage. इसमें 252 किलोमीटर पैदल चलना होता है सात दिन में, और ये ब्रिज क्षेत्र की सबसे बड़ी पैदल यात्रा है। और भी कई सारे यात्राएं होती है, लेकिन उनमें सबसे बड़ी ये है। और क्योंकि अधिक मास एक एक्स्ट्रा महीना जो ऐड होता है हिंदू कैलेंडर के अंदर, वो इस वक्त चल रहा है, तो इसमें अधिक मास में अभी यहाँ पर कई लोग इस यात्रा को करने के लिए आते हैं। तो अब कुछ न्यूज़ आ रही थी पिछले कई दिनों से कि इस अधिक मास की स्पेशल यात्रा में कई लोगों के साथ रुकावट आ रही है या फिर कहीं पर कम्युनल क्लैशेस की झड़प की, इस तरह की छोटी-छोटी छोटी झड़प की खबरें आ रही थी। तो इसमें होता यह कि monu manesar अनाउंसेस कि मैं जाऊंगा यहाँ पर और इस यात्रा के अंदर शामिल होने वाला हूँ। And supposedly allegedly this person has taken with him a lot of people. और अनाउंस जब ये किया गया तो nuh में लोगों ने कहा कि भैया हम नहीं चाहते कि monu manesar आए। अब ऐसा किसी ने ओपनली नहीं कहा, and in India nobody can stop anyone from going anywhere apart from the police and administration. जब तक सरकार नहीं कहेगी तब तक आप कहीं भी जा सकते हैं देश में। हाँ, सरकार स्पेसिफिकली कह दे कि आप इस जिले में प्रवेश नहीं करेंगे तो फिर आप नहीं कर सकते। लेकिन जब से ये monu manesar का अनाउंसमेंट आया था तो पुलिस जो है वो हाई अलर्ट पे थी। कल भी इस तरह की न्यूज़ आई थी कि पुलिस अलर्ट पर है, और साथ साथ में Vishwa Hindu Parishad की भी शोभा यात्रा जो है वो भी होने वाली थी, तो उसी में ये लोग शामिल होने जा रहे थे। और यहाँ पर जब इस यात्रा के लिए जा रहे थे तो इनके गाड़ियों के काफिले पर पथराव होता है, और ये पथराव nuh शहर के आसपास होता है और काफ़ी बड़ा पथराव हुआ। उसके बाद दोनों तरफ से पथराव की न्यूज़ आती है। अब एग्जैक्टली किसने कहाँ कितना पथराव किया ये देखिए स्थिति स्पष्ट होगी जब पुलिस पूरी जांच कर लेगी। लेकिन एज ऑफ राइट नाउ जो हिंदुस्तान टाइम्स या फिर द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस जैसे स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर्स में या दैनिक भास्कर की वेबसाइट्स पर अवेलेबल है, वहां से पढ़कर मैं आपको ये बता रहा हूँ, ये जानकारी अभी तक हमें मिली है कि प्रोसेशन जो निकल रहा था उस पर पथराव किया गया, और उस पथराव को कंट्रोल करने के लिए जब वहां पर पुलिस के जवान जाते हैं तो बड़ी दुख की बात है कि एक पुलिस पुलिसमैन की, होमगार्ड की यहाँ मृत्यु हो गई है। एक डीएसपी को भी गोली लगी बताई जा रही है, इवन एसपी तक को चोट आई है और 10 पुलिस वाले इस वक्त गुड़गांव के हॉस्पिटल में एडमिट है पुलिस में। एक और न्यूज़ जो आ रही है काफ़ी बड़ी बाहर कि इस यात्रा में जो लोग शामिल हो रहे थे, जब उन पर पथराव होता है तो वो एक मंदिर में जाकर छुप जाते हैं। तो नलहड़ महादेव मंदिर है, यहाँ पर कई हज़ार लोगों की भीड़, लगभग ढाई हज़ार लोग यहाँ पर अंदर जाकर छुप जाते हैं और यहाँ से पुलिस प्रशासन को फ़ोन करते हैं। फिर उसके बाद पुलिस बैकअप भेजा गया, तब जाके इन ढाई हज़ार लोगों को यहाँ से निकाला गया है। तो इस तरह के क्लैशेस आ रहे हैं। और देखिए इंपॉर्टेंट क्यों है ये, क्योंकि ये राजधानी से बहुत ही निकट है। अब ये काफ़ी चिंता की बात है कि देश की राजधानी के निकट इस तरह का राइटिंग या फिर इस तरह का लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन आ रहा है। अगर आप मैप देखेंगे, so this is New Delhi, थोड़ा जूम इन करके देखें तो देखिए दिल्ली से बिल्कुल दक्षिण में Gurugram और फरीदाबाद Haryana के दो सैटेलाइट टाउन्स हैं। ये दोनों ही दिल्ली के सैटेलाइट टाउन है, लेकिन आते ये Haryana में है। और Gurugram से थोड़ा सा आप साउथ की तरफ जाएंगे तो देखिए ये सोहना, सोहना से नूह, नूह से फिरोजपुर झिरका, तो ये फिरोजपुर झिरका के आगे बॉर्डर आ जाता है। यहाँ से ब्रिज क्षेत्र शुरू हो जाता है, मतलब राजस्थान और यहाँ पर इस तरफ वृंदावन वाला क्षेत्र आ गया। तो इसी तरफ वो काफिला जा रहा था और यहाँ पर ही नूह के आसपास ही ये यहाँ पर सारी राइटिंग की न्यूज़ आ रही है, थोड़ी बहुत फिरोजपुर झिरका से भी आई है। तो फाइनली मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आप तक एक जानकारी पहुंच जाए कि इस तरह के हालात हैं। अगर आप गुड़गांव या नूह इस एरिया में ट्रैवल करने जा रहे थे तो ट्रैवल मत कीजिए, थोड़ा अवॉइड कीजिए। ऑल्सो स्टूडेंट से मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ टेक केयर। इस तरह के ना तो आप हिंसा में कभी हिस्सा लीजिए, कभी भी कहीं भी हिंसा होती है उसमें आप प्लीज़ हिस्सा मत लीजिए। You are going to become officers of the society, तो आपको तो हिंसा रोकनी है, तो आप हिंसा में कभी शामिल नहीं हो सकते। एंड then again finally ये लॉ एंड ऑर्डर का इशू है जिसको पुलिस और प्रशासन सॉल्व करेंगे। I am sure the good Haryana police and the Haryana administration is working 24/7 to solve this issue. Finally आपको बताना चाहता हूँ हमारा एनसीईआरटी फाउंडेशन बैच भी स्टार्ट हो रहा है। अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आपको जीएस भी टफ लगता है then you can do that. और अगर Unacademy प्लेटफॉर्म के प्रीवियस ईयर के टॉपर्स के इंटरव्यूज आप देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल्स पर अवेलेबल है। इन सभी टॉपर्स की डिटेल्स भी हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगी। पर्सपेक्टिव सीरीज में हम हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के टॉपर्स को लेकर आए हैं। You can go and watch their podcast, a video podcast जिसमें आपको काफ़ी इंसाइट्स मिलेंगी। Do subscribe to our social media handles. Thank you so much, have a great day.